नमस्कार दोस्तों स्वागे थे आपका इजी बडियो इंफो चैनल पर और आज हम आपके लेके आ गए हैं सिबेसी क्लास 10 के साइंस का चैप्टर नंबर 15 जिसका नाम है हमारा पर्यावरन दोस्तों वैसे तो यह चैप्टर जो है आल्रेडी मैं आपको करवा चुका हूं ले दिस्किस्ण वाक्स में दिया है तो चाहे कोई भी क्लास हो कोई भी वीडियो हो किसी भी क्लास की आप वहां पे जाके आराम से देखिए ठीक है और वहां से डाउन्वोड कर लिजे नोट्स चाहे सेस्टी हो विज्ञान हो कुछ भी हो ठीक है तो चली सुरू कर लेते हैं पहला प्रस्ण पूछा गया है एक हृँंक तो यहां पे मैं लिख लेता हूं अती लगू ठीक्ष का सब beliefs क्या है तो आप सब को प्ता हो पोस्य सतर क्या है ठीक है तो आप सबको पता होगी पोसियस्तर क्या होता है तो आहार स्रिंखला में तो पोसियस्तर के हम बात करते हैं तो पोसियस्तर क्या होता है देखें आहार स्रिंखला में ठीक है न जो आहार स्रिंखला है ते अहार्स रिंख्ले क्या है ये भी प्रस्न आ गया आएगा थे बहुत हैँ आधा पटेक अस्तर को आधा बूसी अस्तर कहते आधे थी कि इसको दोस्तों ऐसे भी बता सकते हैं कि आहर सिंख्ला में वे जैविक घटक जिनमें उर्जा का स्थांतरन होता है ठीके ना ऐसे भी कह सकते हो तो आप ऐसे लिग दें आसानी से गर ना में तो और अगर अच्छी तरह समझ पाते हैं तो यह लिख दे ठीक है कि वे जैविग घटक है ठीक है जिन में उर्जा का अस्थानत्रण होता है कि वे जैविग घटक जिन में उर्जा का अस्थान अस्थानांत्रण ठीक है ना अस्थानांत्रण मतलब कि एक से दूसरे में दूसरे से तीसरे में वे जैवी घटक जिनमें उर्जा का स्थांतरन होता है यहां पर यह भी लिख दें कि आहार स्रिंखला में किसमें आहार स्रिंखला में कि अहार्स रंकला में वे जैविग घटक जिसमें जिनमें उरजा का अस्थानतर्ण होता है पोसी अस्तर कहलाते है ठीक है आई अब सेकंड कोश्चन में क्या पूछा गया है ठीक है ना आई है तो जो कोश्चन में सेकंड है इदर इदर नीचे नीचे तो यहां पर देखिए फुल फॉर्म पूछा गया तो बहुत यहां की चल्शाल किया अब्सक्न को और यू गरी यू नाम लिखी है क्या करना में सीफज और यू यूश्वे नाम लिखना तो चलिंए इसमें को चीजा यह यह मेरे खाल से आप भी जानते होंगे cfc की फूफर्म और यूंए पी यू-n ए पी ठीक है तो cfc की फूर्म क्या है आपको पता ही होगा क्लो फ्रोर कारबन क्या कहते हैं इसे क्लो फ्रोरो कारबन हिंदी में भी लिखना चाहिए तो लिख सकते हैं है कि लोरो आधा फ और लोरो क्लोरो फ्लोरो कार्बन ठीक है आज कल तो यह बहुत लिमिटेड कई जगह पर बंद भी यह बैन इस पर यूनाइटेड नेशन्स इन्वर्मेंटल प्रोग्राम ठीक है तो इसको हम क्या बोलेंगे इन्वर्मेंटल इन्वर्मेंटल यूनाइटेड नेशन्स इन्वर्मेंटल प्रोग्राम ठीक है ना इंग्लिस में और हिंदी में भी इसे लिख दें हिंदी में भी लिख देते हैं तो संयुक्त राष्ट संग है ना यह तो होगा इसका संयुक्त राष्ट संग नहीं प्रियाय वरन हो गया प्रियावरन कारेकरम कई एक वी आपके हो गए इसके परिभासाँ है अब आगे बात करост doctor दे चलिए तो question number three में क्या पुछा गया पूछा है सिसे उन विकरणों का नाम लिए जयों परत द्वारा और सुच्छित होते हैं ज़ों परत द्वारा के और खूर्चित होते हैं इसे हां तो लिए यहां पर क्या प्रॉब्लम है hypothetical मेशिए और जोन परतध मा विकरण पूछ रहा है कि क्या करता हैं और जोन परतध्र बीगने या परण भी बोलते हैं कहीं कहीं तो पराबाइगनी एंग्णिस में से बोलते हैं अल्ट्रा वॉयलेट क्या बोलेंगे अल्ट्रा वॉयलेट पैरा वैगनी अल्ट्रा वॉयलेट किरुणों का ठीक है ना यानि ओजन परत के द्वारा पैरा वैगनी अल्ट्रा वॉयलेट किरुणों का और शोशन होता है पता है ना यही तो कि अब जो है बात करते हैं कोशन नंबर फोर की चलिए कोशन नंबर फोर देखते हैं क्या है कि आई ये पढ़ते हैं कि दूत्यक उभोक्ता और तुर्द्य उभोक्ता में से ज्यादा उर्जा किसे प्राप्थ होती है तो यह तो मेरे खैल से आपको ही पता होगा कि जब उर्जा नीचे से उपर की तरफ यातरा करती है न तो किसे जादा उर्जा तो भाई नीचे वालों को जादा उर्जा पराप्त होती है ठीक है? तो अधिक उर्जा अच्छे एक बात और है यहां पर मैं आपको जो यह बात है वहां पर में यह बता दू कि उर्जा ना हमेशा उपर की तरफ फुलो करती है उपर की तरफ ठीक है और घटते जाती है नीचे जादा उपर कम और फिर और कम फिर और कम फिर और कम फिर और कम ठीक है ऐसे उर्जा की परवा होती है उर्जा दूत्य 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 दूत् क्या है खूशन की सबसे चोटी कई चोटी आशा है कि और कि आहार स्रेंखला अगर तूट जाती काफी चीज़े प्रभावित हो जाएंगी काफी नश्ट हो जाएगा प्रवरन के कार्यात्मक एकाई करयात्मक 1 कि चूत गया उन्य परेवरन कि कार्यात्मक एकाई आहार सिरिंख लाए कि लिए रहे ना इस लिख दिजिए और क्या चीए जो पूछा उतना बताईए शिक्स कोशन देखते हैं शिक्स में क्या पूछा गया है कि निम्न मेंसे कौन जययो निम्नी करणी नहीं है मतलब जो सड़ेगा गलएगा नहीं जो निमनी करणें नहीं है जो सड़ेगा अगलेगा नहीं वो बताना है उन शीषा चादी का वर्क चमड़ा तो दिखें उन तो सड़गल जाएगा है सीशा नहीं सड़ेगा चादी नहीं सड़ेगा गलेगा तो यहांपर आप लिखोगे शीशा ठीक है और चादी का वर्क ठीक है चाहदी का वर्क क्योंकि यह निम्नीकरण नहीं होंगे यानि कि वेक्ट्रिया के दोरा खतम नहीं किया सकता इसको ओके अगला कोशन लेते हैं दो परजीवी के का नाम लिखो अच्छा सेवंथ कोशन है तो दो परजीवी के नाम बताने अब परजीवी बता सकते हो आप जो दूसरों की बॉड़ी पर रहते हैं तो परजीवी बताइए बताइए तो एक तो जोंक हो गया लीच जोंक लीच ल्टेम छोंक है और दूसरा हम बता देते हैं जू को तो हमारी बॉड़ी पर रहता हैँ जू को क्या भोलते हैं लीक लाई और जू जो हमारी बड़ी पर रहते हैं बस वह तो बताना है परजीवी यह परजीवी है जू को लाइस बोलते हैं जहां तक मुझे याद आ रहें थीक है अब गलती होगी तो सौरी उसके लिए और तीसरा फीता क्रिमी आप सभी जानते होंगे फीता क्रिमी जो है एक ऐसा प लुक लीबर में जाके सेट हो जाता है ठीक है तो यह आपके परजीघों बता दे नहीं और उसिदंग में क्या है या पोड़कोल क्या है क्यों प्रोटोकॉल क्यों क्यों तो रिद्ग वाथ फ्यूंस थाट पनता है जापान के सहर का और प्रोटोकॉल नियम होता है ठीक है न प्रोटोकॉल क्या होता है विसीएस नियम होते है तो क्योटु प्रोटोकॉल क्या हो गया जापान में जो है कि नियम हो गया ठीक है न जापान वह प्रेवन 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 नियम बनाए गए थे कुछ तो इसमें यह बताएं कियोटो प्रोटोकल क्या होता है तो 1987 में जापान के क्योटो नगर में जापान के क्योटो सहर में ठीक है हैFirst कि कि मात्र or कि यहिंएं की मात्र से सिये एफ्सी की विकरण या फिर उसके निसकासन की मात्र चाहिए बैठ नहीं रहें स्वारी इसके लिए मात्रा है सिंपल उन सतासी में जापान के क्योटो सहर में सीएप चीक法 मात्रा को उन्नीस सो मैंने यहां अठारा सो लिग दिया यार क्या हो रहा है गड़ बन गड़ अठारा सो नहीं 1986 के अस्तर पर मज़ा नहीं आता पीछे कोई काम कर रहा है अच्छे लग रहे हैं उन्नीस सो तासी में जापान की क्योटों क्योटों सहर में सी एपसी की मात्रा को अठारा और 1986 के अस्तर पर कि सीमित रखने के लिए समझावता हुआ था ठीके ना सीमित रखने के लिए जो नियम बनाए गए ठीक है सिम्पल है बिल्कुल कि 1987 में जापान की क्योटों सहर में सी एपसी की मात्रा को 1986 के अस्तर पर सीमित रखने के लिए जो नियम बनाए गए उससे हम कहते हैं क्योटों प्रोटोकॉल उसे क्योटो प्रोटोकॉल खा जाता है ओके आई होब कि आपको समझ में आ गया होगा चैपसी की मात्रा को ना कंट्रोल करने के लिए नियम बनाए गया था जापान की क्योटों सहर में इसलिए इसका नाम है क्योटों प्रोटोकॉल अगला कोशन लेते हैं तो कोशन नमबर जो है वन है यानि यह है लगह उत्तरिय वह थे अति लगह उत्तरिय और यह है लगह उत्तरिय प्रशन और यह है लगह उत्तरिय था और यह वह आती लगह उत्तरिय था और यह है लगह उत्तरिय प्रशन ठीके न अब इसमें जोपरस्ण है क्या पूछागी आ देख लेते agencies तो आपको मेरे खाल से पता भी होगा कि हरे पौदो को उत्त्तरिय क्यों कहते हैं हरे पेंड़ पौधे हरे पेंड़ पौधे अपने भोजन का निर्माण स्वैम कर लेते हैं हरे पेंड़ पौधे अपने भोजन का निर्माण स्वैम कर लेते हैं यानि अपने आप ही कर लेते हैं है ना जैवी घटकों के द्वारा और अजैवी घटकों को मिला कर तो हरे पेंड पौधे अपने भूजन का निर्माण स्वैम करते हैं इसलिए उन्हें उत्पादक कहा जाता है क्या कहा जाता है उत्पादक इसलिए उन्हें उत्पादक कहा जाता है और इसके लिए वो क्या करते हैं इसके लिए पौधे प्रकास संसलेशन परक्रिया का संसलेशन परक्रिया का उप्योग करते हैं कि क्लियर है तो यह आपका जो है कि आंसर हो गया अगला कोशन देख लेते आईए ऐसे दो पदार्थों के नाम लिखे जिनका पुना चक्रण किया जा सकता है तो लिख दीजिए इसमें बड़ी बात है दो ऐसे तो आप भी लिख सक ईसकते हैं जैसे जिनका पुना चक्रण क्या आ सकता हुए याद रकना आपको यह even सबसे पहला जो है प्लास्टिक कर इसनद पुना इसंद चक्रण होता है बार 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 दूसरा बता दीजिए जिशा गलाकर दुबारा बना देता है काच लिख देता हूं मैं काच ठीक है अई थर्ड कोशन लेते हैं थर्ड कोशन में क्या है कि यदि एक पोशी अस्तर के सभी जीवों को मार दिया जाए तो क्या होगा बहुत बहुत अच्छा प्रशने बाई इंपोर्टन प्रशने कि यदि एक पोशी अस्तर के सभी जीवों को मार देंगे तो क्या होगा यदि एक पोसी अस्तर के सभी जीवों को मार दिया जाए तो उर्जा का परवाह बंद हो जाएगा क्या हो जाएगा उर्जा का परवाह बंद हो जाएगा तो यदि एक पोसी अस्तर के सभी जीवों को मार दिया जाए तो उर्जा का परवाह बंद हो जाएगा ठीक है क्योंकि उपरी पोसी अस्तर में उर्जा नहीं पहुँचेगी उपरी पोसी अस्तर में उर्जा नहीं पहुचेगी प्रिणाम स्वरूप क्या होगा मतलब इसका क्या प्रिणाम होगा प्रिणाम स्वरूप सभी जीवों मर जाएंगे सभी जीवों मर जाएंगे ठीक है ना उपर वाले उपर वाले याद रखेगा अगले पोसी अस्तर तक स्थांदित होती है क्यों यह आता है एक्जाम में पहले बता अगले पोसी अस्तर तक अस्थांदित होती है क्यों इसको कुछ ऐसे लिखेंगे कि क्या होता है जीव में उपस्थित कुल उर्जा का 90 परतिसत भाग प्राडिया जीव प्राड़ी अपने प्राड़ी अपने सारीरिक और भौतिक सारीरिक और भौतिक कारेयों में ठीक है यानि जीव में जितनी उर्जा होती है न ठीक है कुल उर्जा तो उस उर्जा का 90 परतिसत भाग प्राड़ी अपने सारीरिक और भौतिक कारेयों में उप्योग करता है आईवा समझ में यही कारणे करता है और 10 परतिसत रिजर्व 10 परतिसत सुरक्षित उर्जा उर्जा शरीर में बनी रहती है यही कारण है ठीक है न समझ गये अब कारण कि नब्वे परतिसत भाग तो खाने खाने पीने में चलने में सारी चीजों में उर्जा उत्पन खर्च होती है तो इसलिए नब्वे परतिसत भाग प्राणी उप्योग कर लेता है और सिर्फ दस परतिसत उर्जा रहती है सुरक्षित रहती है तो दस परतिस उर्जा सरीर में बनी रहती है और यहीं उर्जा अगले पॉशी अस्तर में जाती है ठीके ना अगर कोई प्राइड उसको खा लेता है तो यही उर्जा जाती है यही उर्जा अगले पॉशी अस्तर में जाती है ओके कि उसके बाद कि पांचों कोशन लेते हैं देखिए पूछा गया है अब हट क्या दब जाता है बार बार कि खरिदारी के लिए आप कौन से थेले का चैन करेंगे और क्यों अब आप बताइए यानि कि खरिदारी के लिए अब कौन से थेले का चेन करेंगे और क्यों जूट म्लिट के थेले का ये प्लास्टेक है ला बताईए को श्क्त माल करेंगे तो बह foul मैं तो जूट में इस्तामाल करूंगे अocalyptic कई स्थेले का इस्थे माल करूंग कि आजएन निम्निकरनी है अगय तेड़ा ज्यूट का थेला ज्यूट का णिसिथे अब sail दार्थ से बनाएं ज्यूट म、 कार्णिय, प्दार्थ से बनाएं हुआ है कि यह कारण है तो प्रदूसर कम होगा सड़ जाएगा परिवर्ण को कम नुक्सान पहुंचाएगा बना पर कुछ टाइम के लिए बदबूत देगा तो तो परिवर्ण को नुक्सान है अगला कोश्चन है ओजोन परत ओजोन परत का पिर्थवी पर जीवन के लिए क्या महत्व है तो ओजोन परत का पिर्थवी पर जीवन के लिए क्या महत्व है बताईए कोश्चन नंबर शिक्स तो आप सब को पता है मुझे मेरे हिसाब से तो अभी उपर हमने बात कि थी ना कि ओजोन परत का महत्व, ठीक है, ओजोन परत का क्या महत्व है, तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए, नहीं पता है तो कोई बात नहीं हम बता रहे हैं आपको, आराम से याद रखिएगा, ओजोन परत अंतरिक्ष से आने वाली हानिकारक परा बैगनी या पैरा बैगनी परा बैगनी ठीक है पहरा बैगनी किरुणों को और शोशित कर लेता है यानि अल्ट्रा बोलेट रेज को किरुणों को और शोशित कर लेता है या विक्रण बोले तो ज्यादा बहतर होगा विक्रणों को और शोशित कर लेता है और यह को कि यह सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल और कोई रूल भी नहीं है कि दिखेंगे न कि अब घटको का पारितंतर में क्या का रहे हैं अब घटक जानते ना बहुत इंपॉर्टेंट रूल प्ले करते हैं वाई अब घटको का पारितंतर में कारे लिखिये महतु लिखिये एक ही बात है अब घटको का पारितंतर में कारे या महत्व बहुत इंपॉर्टेंट है तो भाई कौन सा कारे करते हैं ये तो आप सबको पता है और नहीं पता है तो भाई हम तो बताई रहे हैं याद रखियेगा अब घटक अब घटक पदार्थों का निम्निकरण करते हैं क्या करते हैं निम्निकरण अब घटक पदार्थों का निम्निकरण करते हैं यह निम्निकरण यह निम्निकरण किसके द्वारा होता है भई एंजाइम के द्वारा किया जाता है जो की जिवाडू स्रावित करते हैं जो की जिवाडू स्रावित यानि निकालते हैं ठीके ना स्रावित करते हैं कि यानि जो बैक्ट्रिया होते हैं वह एंजाइम से करते हैं और उस एंजाइम से पदार्थ होता है उसको डिकंपोज कर देते हैं छोटे-छोटे कड़ों में और फिर मिट्टी में मिल जाता है तो इसलिए अब घटकों का कारे बहुत इंपोर्टेंट है याद रखेगा तो इनका होना बहुत इंपोर्टेंट अब अगला कोशन लेते हैं कि अर्जा पुरा इस पेस करेंगे अब ओर और फिरयों पीराइमिट का चितर बनाना है तो बना देते हैं कि प्रप्लम है पीरामिट आप जानते हैं सब ने देखा यह दुनिया का पीरामीड तोड़ा बड़ा बनाएं बड़ियां साइग कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर कि तो यहां तो कि एसे सीद्धा दिखा दे रहा है ऐसे बना देते हैं चार पांट कर देते हैं इसके पटा फट एक करते हैं कम ज़्याद हुआ कोई बात नहीं एक बन गया दूसरा बन गया, तीसरा बन गया, ठीक है, पहले पर होगे उत्पादक, पर्थम भोगता है, दितियों भोगता होगा उपर वाले, ठीक है न, यानि कि देखें, यह उर्जा, मतलब कि अप्छा प्रशन क्या है, उर्जा के पीरामीड बनाने, तो ठीक है, उर्जा पीरामीड से लिखता हूं कि सबसे नीचा आते हैं कौन उत्पादक कि उसके बाद से कौन आएगा भाई पर्थम फर्स्ट कंजूमर्स पर्थम उपभोगता कि ओके और सेकेंड है दूत्य उपभोगता यानि कि सेकेंडरी कंजूमर्स दूत्य उपभोगता और फिर है टर्सरी कंजूमर्स यानि की तृत्य उपभोगता ओके तो यह जो ही कि उर्जा का डाइगराम है समझ मागई बात यानि उर्जा जो है नीचे से उपर की तरफ बहती है और किस नियम से दस पर्तिशत नियम से एक और यहां भी बना के समझायता हूं ताकि जो है कन्फूजन नहीं रहेगी न और क्या लगे हाँ तो यह भी बता देते हैं फटा-फट हो जाएगा क्या प्रप्लम है एक एक जामपल देके समझा देता हूं ताकि आपको समझा नहीं रहेगी अब बस माली जी पहले वाले अस्तर पे दस हजार जूल है कितने हजार जूल है दस हजार जूल ठीक है तो दूसरे पर कितने दस पर्सेंट नियम लगता है यहां पर टैन पर्सेंट नियम उर्जा का दस पर्सेंट नियम कौन सन यहां पर लागू होता है उर्जा का दस पर्सेंट यहां पर जाएगी दस परसेंट इसका दस परसेंट निकाली यानि कि हजार जूल अगले पर किया जाएगी अगले पर कितनी जाएगी अगले पर जाएगी सो जूल पिर इसका दस परसेंट ट कि आपका उर्जा पीरामीड हो गया क्या हो गया उर्जा पीरामीड है ठीक है कि अब आप